हेलो दोस्तों, मैं आपको बादाम का सीरा बनाना सिखाऊँगी। ये बहुत हेल्दी और अच्छा है। हम बाज़ार में काजू की बर्फ़ी वगैरह खाते हैं, लेकिन ये घर का बना सीरा है, हम इसे हलवा भी कहते हैं। ये बहुत हेल्दी और टेस्टी है। आइए इसको हम फटाफट बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने रात में ही डेढ़ सौ ग्राम बादाम पानी में भिगो दी थी। दोस्तों, पानी में रात भर भीगने के बाद सुबह हम इसका छिलका उतार लेंगे। राज की बात बताती हूँ दोस्तों, अगर आपको इसका छिलका उतारने में तकलीफ हो रही है तो आप इसे फिर थोड़ा सा पाँच मिनट के लिए गर्म पानी में डाल दीजिए, जिससे छिलके आसानी से उतर जाएँगे। हमने अपनी बादाम के छिलके हटा लिए हैं तो हमारी बादाम कुछ इस तरह दिखाई दे रही है। अब देखते हैं हमें इसके लिए और क्या-क्या चाहिए। दोस्तों, बादाम छीलने के बाद हम इसे अलग रख देंगे। हमने इसके लिए लिया है एक कटोरी शक्कर। जितनी हमारी कटोरी बादाम थी हमने उतनी ही इसकी शक्कर ली है। अब हमें इसके लिए थोड़े से बादाम चाहिए, थोड़ी किशमिश, काजू और थोड़ा सा इलायची पाउडर। इलायची पाउडर को मैंने शक्कर के साथ पीस लिया है। दोस्तों, बादाम और शक्कर आप देखिए लगभग बराबर दिखाई दे रहा है। बादाम का सीरा है तो ज़्यादा मीठा अच्छा नहीं लगेगा। हम बादाम में थोड़ा सा दूध डाल के अपने मिक्सर ग्राइंडर में एक इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। दोस्तों, बादाम जो है, जो मैं गार्निशिंग के लिए यूज़ करूँगी, उसको मैंने पतला पतला काट लिया है। दूध और छिले हुए बादामों को मिलाकर हम मिक्सी में ग्राइंड करेंगे और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। दोस्तों, ये पेस्ट कुछ इस तरह दिखाई देगा। अब हम अपनी एक नॉन स्टिक कढ़ाई में दो चम्मच घी लेंगे। घी में हम बहुत थोड़ा सा लेंगे दोस्तों, ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, बीच में ज़रूरत पड़ेगी तो हम फिर थोड़ा अपना घी बढ़ा लेंगे। उसके बाद जो हमने पेस्ट तैयार किया था दोस्तों, वो पेस्ट हम थोड़ा थोड़ा दूध डालकर अच्छे से पीस लेना है, उसमें बादाम नहीं रहनी चाहिए। देखिए दोस्तों, मेरा एकदम नाइस पेस्ट तैयार है। इसे मैंने अपनी नॉन स्टिक कढ़ाई में डाला है। ये बादाम का हलवा है, चिपकता बहुत है, इसलिए दोस्तों बहुत अच्छा होगा कि अगर आप इसके लिए नॉन स्टिक पैन ही लें। अब हम बादाम के हलवे को इसमें चलाएंगे और देखेंगे कि सारा हमारा घी जो है बादाम ने सोख लिया है। फिर हम बीच में थोड़ा सा एक चम्मच घी और डालेंगे। दोस्तों, हमें इसमें बहुत ज़्यादा घी नहीं डालना है, क्योंकि हम जितना घी डालते जाएंगे हमारा बादाम का पेस्ट वो सारा घी लेता चला जाएगा। हम इसमें सिर्फ तीन चम्मच घी डालेंगे। अच्छे से भुनने के बाद में इसका कुछ इस तरह गुलाबी कलर दिखाई देगा। हमें इसे लगातार चलाते रहना है दोस्तों, वरना ये बहुत जल्दी जल जाता है। अब हमारा ये अच्छे से भुन गया है। हम साइड में थोड़ा सा घी और डालेंगे और उसमें अपने रोस्ट किए हुए, रोस्ट करने के लिए जो हमने ड्राई फ्रूट्स हैं वो डाल देंगे। थोड़े से ड्राई फ्रूट्स में रोस्ट होने के बाद हम इसमें मिक्स कर देंगे। इसमें मिक्स होने के बाद में हम इसमें अपनी शक्कर डालेंगे। शक्कर को अच्छे से मिलाएंगे। शक्कर अच्छे से मिलने के बाद में हम इसमें अपनी इच्छा अनुसार थोड़ा पानी, नहीं तो फिर एक कटोरी थोड़ा दूध डाल सकते हैं। दोस्तों, मैंने दूध डाला है क्योंकि दूध डालने से इसका स्वाद बहुत अच्छा हो जाएगा। देखिए दोस्तों, दूध डालने के बाद ये कुछ इस तरह दिखाई दे रहा है। हम इसको अच्छे से मिलाएंगे, इसमें गांठें नहीं पड़नी चाहिए। हम अपनी चम्मच की सहायता से अच्छे से इसकी गांठों को दबा दबा के ठीक कर देंगे। अब हम इसे थोड़ा सा ढकेंगे दोस्तों, क्योंकि ये हलवा बहुत छिटकता बहुत है तो हमारे ऊपर आ सकता है। मध्य आंच पर एक मिनट के लिए हमारी फ्लेम दोस्तों मीडियम से लो ही है। इस तरह किया, देखिए हमारा हलवा एकदम तैयार हो गया है। साइड में थोड़ा थोड़ा घी छोड़ने लगा है। इसमें घी ज़्यादा मत डालिए। आपका दोस्त हलवा तैयार है दोस्तों। इसको एंजॉय कीजिए, गरम-गरम अपने बच्चों को खिलाइए। ये बहुत अच्छा और हेल्दी है। अपने आने वाले दिवाली के मेहमानों को भी खिलाइए। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। आपको ये कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। थैंक.